करते रहे हमारे ऊपर ये सारी policy लाते रहे उसी दरह मोदी जी पर अपना campaign करते रहे और उसी दोर में पाच हवाई अड़ों को बेच दिया और ये हमारा education बेच रहा है ऐसे दोर में जब election हो रहा है तो इन लोगों को expose करने की ज़रूरत है यह जो RSS BJP के लोग है हमें जो नाशनल एंटिनाशनल का डिबेट सिखा रहे है हमें नाशनल बनने की बात बता रहे हैं हम उनको कहना चाहते हैं कि हमारे जैसा लोग हर एक इंसान हरे घर में होता है जो जेनीवाने का सपना देखता है जो पढ़ने का सपना देखता है एक अच्छे भारत बनाने का सपना देखता है उनको ये बताना चाहेंगे कि मोदी जी है तब मुमकिन नहीं है सिख्षा है तब मुमकिन है सिख्षा है तब समानता है सिख्षा है तब सम्मान है सिख्षा है तब विकास है ये सारी चीज़े उनको समझानी पड़ेंगी आपको लग रहा है कि बिना एजुकेशन का डेवलप्मेंट हो सकता है नहीं हो सकता है आपको लगता है कि नौकरी पकोड़े तेलना आपके लिए साइबर तेल में काम करना ये नौकरी है तो हम नहीं मानते इसको नौकरी नौकरी वही होती है जो ऐसा production हमें कराए ताकि इस देश को आगे लेके जाए ना कि हिंदू मुसल्मान में लराए गलत गलत वीडियो डाल के आप गंगे करवा लिजे पूरे देश में लेकिन ये देश आपको एक्सपोज करेगा बोलेगा कि आप ये जो false dichotomy क्रियेट कर रहे हैं internal enemy, internal enemy तब से किये जा रहे हैं हम पूछना चाहते हैं और हम ये बताना भी चाहते हैं कि इस देश का अगर internal enemy कोई है तो ये RSS के लोग है और ये आज से नहीं जब हमारे देश में लोग मर रहे थे अपने जान दे रहे थे आजादी के लिए तब ये सावरकर का फोटो इदर लगा है ये लोग ही बिटिसस को लेटर लिख रहे थे कि हमें माफी दे दीजिए और अभी ये बोल रहे हैं कि मिर्टू जीतेगा या फिर मिर्टू जीतेगा या सावरकर जब माफी नामा दोगे तो सावरकर जीतेगा माफी नामा दोगे देश बेचोगे तो कौन जीतेगा सावरकर जीतेगा अगर इनकी चलती तो बिटिससर के गुलाम होते हम अभी अभी भी हम गुलाम होते हैं गर इनकी चलती और इसलिए फिर से एक बार ये दोर आ गया है कि एक ऐसे लोग है जो फिर से हमें गुलाम करना चाहते हैं जो देश को बेचना चाहते हैं अलग-अलग तरीकों से हवाई एड़े बेच दिया लाल किला तक बेच दिया लाल किला और इसी लिए इसी लिए जब सब कुछ बेचने की बात चल रही है तो हमें बताना पड़ेगा कि हम भगत सिंग के जेनरेशन से जो अंगर स्टाइक भी किया अस्ते अस्ते फासी पे चड़ गया लेकिन अपनी इंडिया होगा तो एक ऐसा इंडिया होगा जिसमें सब को समानता होगी सब सिख्छा ले सकता है सब हेल्थ ले सकता है और इस थरा के भारत की सपना हम देते हैं और इसलिए आज हम जेनरेशन पे एक बहुत बड़ा हमारे उपर एक जिम्म्यदारी है कि हम सब मिलके इस आप बताईए हमारा एजुकेशन कहा है आपने कितने होस्पिटल्स खोले हैं कितने नए इन्वर्सिटी खोले यह सारी चीज़े आप बताईए वरना आपको यह देश का चंता उखार फेकेगा यह हम उनको बताना चाहते हैं और इसी के साथ यह बोलते हुए यहां पे इस व लेकि उसको मागे लेके जाएंगे यह इंशुर करेंगे कि पूरे देश में यह बात होनी चाहिए कि क्या चल रहा है जेनियू में कैसे एक तरफ आप EWS EWS कर रहे हैं कैसे दूसरी तरफ लोगों का एक्स्क्लूजन कर रहे हैं किस तरह से सीट नहीं आ रही है आप एंफिल वहाँ पे deprivation points कतम कर रहे हैं बिये lateral entry जिसमें बिये फर्स्ट यर में English में पूचते हैं जो नहीं आप आते हैं वो बिये second year में देते हैं उनको वो बंद कर रहे हैं और तब कर रहे हैं जब पूरा SL बोल रहा है कि हमें बिये lateral entry का एक्जाम चाहिए ऐसे दोर में जब यह सा पर अपनी राय जरूर दे ओनलाइन यूजिंडे की सभी खबरे अपने मोबाइल फोन पर सबसे पहले देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं